तो कहना है फूलों की दुकाने खोलो, खुश्बू कावयो पार करो, मलाहों का चक्कर छोडो, तैर के दरिया पार करो नमस्कार आदाब, मैं योगेश प्रताब आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूँ आज हम आपके लिए लेके आगे हैं एक न्यू प्रोपर्टी ब्लोग, आज मुझे ये बताने में बहुत प्रसन्नता हो रही है कि आज हम आपके लिए 1BHK फ्लैट जो की भारत की राजधानी दिल्ली में है, आज हम आपको लेके आचुके हैं दिल्ली में तो चलिए हम आपको फ्लैट दिखाते हैं, और हाँ इससे पहले हम आपको आज पास के एरिये से रूबर उगरवाते हैं तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कितना वैल डवलप एरिया है, और हो भी क्यों ना, ये हमारी भारत की राजधानी दिल्ली में जो है तो आज हम आच चुके हैं, एक आपको बहुत ही बहतरीन सफर पर लेकर, आप ये सामने जो फ्लाइ उबर देख रहे हैं, ये हमारे फ्लैट से मात्र आट सो मीटर की दूरी में है और यहां पर आपको ट्रांस्पोर्टेशन की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, आपको हर दो तीन मिनिट में दिल्ली सरकार के डिटी सी बस आपको आटो मिल जाएगा, यहां से आप ओला उबर कोई भी चीज करके अपने डेस्टिनीशन पर पहुँच सकते, आप सामन के रेनिवेशन का भी काम चल रहा है, यहां पर आप मॉर्लिंग वॉक इवनिंग वॉक पर भी आ सकते हैं, आप देख सकते हैं बच्चों के लिए जूले भी लग रहे हैं, मतलब आप यह कह सकते हैं यहां पर एदा सोसाइटी के तरीके से आप यहां रहेंगे, यह भी हम रिंग रोट से अपने फ्लैट की तरफ जाते हुए आपको हम दिखा रहे हैं वीडियो में, और अभी हम पैदल जा रहे हैं आपको थोड़ा सा दो चार मेंट में हम अपने फ्लैट में पहुच जाएंगे, आप बिल्कुल टी पॉइंट पे जो बिल्डिंग देख रहे है है, वहां से साट पिट का रोड स्फुरू हो जाता है, और उसी रोड से आगे जाके कॉर्नर का दूसरा प्लॉट पड़ता है, यह आप देख रहे हैं, हम साट पिट रोड पे आ चुके हैं, आप देख सकते हैं कितना वेल डवल अप एरिया है, कितनी बड़ी-बड़ी बि कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, यह अभी हम जा रहे हैं अपने फ्लैट के तरफ, आप देख सकते हैं, हमारा यह सोलंकी पबलिक स्कूल है, यहां का सबसे बड़ा स्कूल है, यह दुर्गा पार्क का फेमस स्कूल माना जाता है, यह जो आप इतने चोडी सडक देख रहे है यह भी डारेक्ट रिंग रोड से मिलता हुआ है यह जो आप साथ फिट का रोड देख रहे हैं यहां पे डेली मार्केट लगती है रोड शाम को आप सब्जी यहां कुछ भी मतलब आप यहां पर खरीच सकते हैं एक मिनी मार्केट लगती है रोड यह सामने देख रहे हैं हमें आता है यह आप सामने देख रहे हैं जो बोड लगावा है यहां पर दिल्ली के उपमुख्य मंत्री आये थे और यहां का उद्गाटन करके गए हैं उनका कहना है कि यहां पर एक बहुत बड़ा स्कूल बनने वाला है और वो जो सामने आप पेड़ देख रहे हैं हमारा बिल्कुल वहीं पर मैं आपके लिए पढ़के विबता दू इस पर लिखाया राज कि विद्ध्याले नसीरपूर दौर का सिलानास कार्य माननिय मनीश सी सो दिया जी यहां से हमारा बिल्कुल दूसरा मकान है और ग्राउंड फ्लोर है मैं आपको बता दू वन भी एच के आपको फ्लैट मिल जाएगा यहां से हमारा मेन एंट्रेंस है जैसा कि आप देख रहे हैं सेक्योरिटी के परपट से यहां सी सी टीवी कैमरा भी लगा है दसरत पूरी मैट्रो शेशन जो कि हमारे बिल्कुल तील गली छोड़के ही आपको मिल जाएगी सबजी मंडी के पास आप यह देख सकते हैं यहां पर सीलन की कोई ऐसी दिक्कत ने आने वाली है बारिश में नीचे से पूरी आपको टाइले मिल जाएंगी लगी हुई यहां पर आपको बाइक पार्किंग मिल जाएगी यहां पर ऐसी बात नहीं है कि आप यहां पर आएंगे तब आपको करके मिलेगा यहां पर पहले से रिस उपधाये अवेलेबल है अगर आप यहां पर फ्लैट लेते हैं तो आपको MCD का सीवर कनेक्शन मिल जाएगा एलेक्रिसिटी की आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है B.E.S.S. कमपनी का आपको एलेक्रिसिटी मिल जाएगा हमने अल्रेडी ये सारे कनेक्शन करवा रखे हैं और हम आ चुके हैं अपने फ्लैट की तरफ उपर कितनी अच्छी डिजाइने बना रखे हैं आप ये देख सकते हैं हम आपको दिखा रहे हैं अभी अपना हॉल हॉल आपका 15 भाई 15 का होने वाला है आप 4 सीलिंग देख सकते हैं आप देख रहे हैं आपको पूरी फिनिशिंग AC दी जाएगी आपको AC की भी जगे मिल जाएगी यहाँ पर नीचे भी कोई ऐसे सीलिंग की दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ पर आपको जो इतना समान दिख रहा है भी हालक यह भी किरायदार रह रहे हैं जैसे ही आप आते हैं जैसे ही आप विजिट करने आएंगे यह इन्हें हम खाले करादेंगे आप देख सकते हैं कितना 15 भाई 15 का यह आपको हॉल मिल जाएगा यहाँ पर आराम से आप अपना एक सोफा लगा सकते हैं सामने आप टीवी लगा सकते हैं आप एक बार एक पूरा रिव्यू देखिए यह हम आपको लेकर आचुके हैं अपने वाश वेशन की तरफ यह आप देख सकते हैं आपको कितनी अच्छी फिनिसिंग मिलने वाली यहाँ पर सबसे ज़्यादा खतरा यहीं पर रहता है सीलन का जो कि यहाँ पर हम आपको टाइले लगा के दे रहें आपको कोई भी सीलन का ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पर देख सकते हैं कितनी अच्छी डिजाइने दे रखी हैं उपर और यहाँ पर पर पंखा भी लगा सकते हैं तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं अपने किचन के तरफ मैं आपको बता दूँ जो हमारा किचन होने वाला पांच भाई पांच का हमारा किचन होने वाला है मतलब अराम से यहाँ पर खड़े होके कोकिंग कर सकते हैं आप देख सकते हैं उपर हम आपको एक्जोस्ट फेन लगा के दे रहे हैं आप यह देख सकते हैं कितना स्मूथने से एरिया है यह जो आप किचन देख रहे हैं यह आपको जो गैस पर लगावा मिल रहा है इसके बिलकुल उस पार भी खुली गली है आपको यहाँ पर कोई भी वेंटिलेशन की कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी तो चलिए आपको लेके चलते हैं अपने बेड्रूम के तरफ आप यह देखिए आपको कितनी अच्छी फिनिशिंग हम आपको करके दे रहे हैं आपका नोबाई नो का एक अमरा होने वाला है अगर आप चाहें तो यहाँ पर एसी भी इंस्टॉल करा सकते हैं और आप यहाँ सामने चाहें तो आप टीवी भी लगा सकते हैं आप यहां जो जितना समान देख रहे हैं यह सारा किरायदार का समान है आप जैसे यहां पर आते हैं विजिट करने आते हैं यह सारा समान आपको हटावा मिलेगा आपको खुला रूम मिलेगा बिल्कुल तो दोस्तों अब बात आती है कि सर यहां पर प्राइज क्या होने वाला है यहां आपको 40 गच का फ्लैट विद बाइक पार्किंग हम मात्र आपको 11 रुपे में फ्लैट दे देंगे अगर आपको फ्लैट लेना है तो आप नीचे आपको फ्लैश हो रहा होगा नंबर आप इस पर कॉल करके हमसे कॉंटक्ट कर सकते हैं और आपके मन में कोई भी ऐसा सवाल है तो आप कमेन्ट करके हमसे पूछ सकते हमें आपके सवालों का जवाब देनेमें अत्यांत हर्ष प्राफ्त होगा नाई तो आपके पास एक और ऑप्षन है आम आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लील लाइक शेयर जरू करें झाल झाल